गुद्वानिंग आईस हमारे एक और नए व्लॉग में आपका स्वागत हैं बहुत सारी लोग चाहते थे कि मैं अलग-अलग मार्केट एक्स्प्लोर करूँ ये वाली जो मार्केट है ये सिर्फ मंडे को लगती है मार्केट का जो नाम है वो करोलबाग है करोलबाग का जो मेट्रो स्टेशन है वही बढ़ता है आप करोलबाग मेट्रो स्टेशन से आईए Monday को लगती है, morning में 10 बचे लगना शुरू हो जाती है जैसे normal market लगती है ना, सस्ते वाली वैसी ही ये वाली है, जो night suit थे ना वो 400-500 रुपे की रिंच में आपको मिलेंगे खाली टी-शिर्ट लोगे, long टी-शिर्ट अब वो आपको 250 रुपीज की पड़ेगी हर एक रिंच पे आपको ऐसे price मिल जाएंगे ताकि आपको परिशान ना होना पड़े कि इसका क्या price है, कई पर क्या होता है ना, भाईया available नहीं होते है रिंच के पास, या वो इधर ओधर होते हैं तो हम लोग क्या करते, wait करते रहते, कब वो आएंगे, कब हम पूछेंगे बट इन्होंने चीजों को थोड़ा से easy way में present किया है इन्होंने हर एक board पे price लिख दिया है जो night suit है ना, proper वो 450 और 500 रुपे की रिंच में है अगर आपको gown dresses वगेरा लेनी है तो हम लोग क्या try करते हैं ना, कि आसपास अगर कोई सस्ती market लगती हो तो हम उधर जाके shopping कर ले जूल्री हर कोई पहनता है, कभी ना कभी हर किसी की life में, daily use में जूल्री use होती रहती है तो अगर आपको भी अपने लिए जूल्री चाहिए साड़े 300, 400, 500 रुपे की range में आपको बहुत easily करोल बाग में चीज़े मिल जाएंगी करोल बाग ना, इतनी बड़ी market नहीं है हाँ, सही है, आप चीज़े ले सकते हो, shopping कर सकते हो और मतलब यह है कि यहाँ तक पांशना भी बहुत जादा easy हो जाता है क्योंकि करोल बाग का जो metro station है, उससे निकलते ही market है bridal set तक, normal set सब आपको इधर available मिल जाएगा अगर आपको अपने लिए भी कुछ सुन्दर चीज़े खरीदनी है, सस्ती खरीदनी है तो आप एक पर जरूर एक फ्लोर करके देखे, आपको करोल बाग काफी सही लगेगा बाकी जो design में आपको अब भी दिखा रही हो ना यह आपको सदर बाजार में भी मिल जाते है, 200-500 रुपे की range में और मतलब आपको ना बहुत सुन्दर सुन्दर ये neck piece मिल जाएंगे चोकर टाइप में, 1.500-1.500 रुपे में क्या होता है ना, जब कोई चीज बल्क में ली जाती है तो उसका price कुछ हो रहोता है, retail का price कुछ हो रहोता है कुछ-कुछ pieces का price 350 था, कुछ-कुछ का 300 रुपीस था तो अगर आपका budget 300-300 रुपे तक का है तो आपको काफे जादा सही चीज़े मिल जाएंगे amrela suit मिल जाएंगे, maxi dresses मिल जाएंगे मतलब overall मेरा कहने का ये है कि आपको यहाँ पर हर एक चीज़ आपको मिल जाती है चाहे आप Indian lover हो या Western lover हो options बहुत सारे हैं, color भी आपको काफी जादा मिल जाएंगे तो आपना इस तरीके से यहाँ पर rings को explore कर जाकती हो जितने भी जो करोल बाग के आसपास के लोगो तो वो Monday market से काफी जादा shopping करते है अगर आप थोड़ से late करोगे तो आपको हलकी फुल की भीड़ भी नजर आ जाएगी 200 रुपीज की range में footwear मिल जाते हैं बारिश के मोसम में है या फिर आपको ऐसे bathroom चपल यूज करना है और आप इनको भार भी पहन के जा सकते हो तो काफी सही लगती है 200 रुपे की range में आपको बहुत सही footwear मिल जाएंगी ये lightweight थी तो पहनने के बाद आपको थोड़ सा awkward feeling भी नहीं आएगी काफी सही और comfortable आप feel करोगे तो आप अपने choice के according यहां से footwear भी खरीच सकते हो आपने I hope सारे design एक बढ़ नजर में से मार लिये होंगे कि भाई किस तरीकी के design आपको मिलेंगे अभी धूप इतनी जादा होती है हर किसी को shades चाहिए होते हैं sunglasses चाहिए होते हैं और भादका में लोग ऐसे होते हैं जिनको specs लगाना पसंद नहीं होता shades पहनना पसंद नहीं होता mostly लोग तो धूप में sunglasses वगरा prefer करते ही हैं अगर आपके भी sunglasses पुराने हो गए आप कुछ नया चाहिए ताप एक बार जरूर ट्राय करें T-shirts वगरे यहाँ पे काफे सही मिल जाएंगी T-shirts की यहाँ पे आपको दो वरैटी देखने को मिलेगी इस तरीके की T-shirt आपको दो सुरुपे में मिलेंगी कुछ-कुछ T-shirts होते हैं जो आपको दिर सुरुपे में भी मिल जाते हैं बट इनमें भी डिजाइन भहुत सारे होते हैं अगर आपको रात को पहनने के लिए या जीन्स पे नॉर्मल पहनने के लिए T-shirts वगरे चाहिए तो आपको यहाँ पे multiple option देखने को मिल जाएंगी लोगों का concern यह था कि मैं बहुत बार मैंने markets दिखाई है लाजपत की दिखाई है चांदनी चोक की दिखाई पहले मैंने करोल बाग की भी दिखाई थी बट कुछ-कुछ कमेंट आ रहे थे कि मैं एक अलग से वीडियो बनाऊं जो करोल बाग मार्केट पे हो कि मंडे को वहाँ पे क्या चीज़ मिलती है कैसे पहुंचा जाए तो सिर्फ मैंने उसी के लिए यह वाली व्लॉक बनाई है अगर आपको भी जीन्स वगरा डैनम में कुछ खरीदना है या नॉर्मल फैब्रिक में कुछ खरीदना है तो 200 और 250 की रेंच में आपको इस तरीक है की नॉर्मल या आप कहीं भी जाओगे न साड़े 300-400 रुपे से कम अच्छी कुड़ती कहीं पे भी नहीं मिलते इवन कपड़ा तक नहीं आता है और हम लोग क्या सूचते हैं ना 2500 रुपे में अच्छी कुड़ती खरीद ले तो वो कहां पर पॉसिबल होगा इस तरीक है कि सस्ती मार्केट्स में भी मिल जाती हैं आपको काफे अच्छी विराइटी चाहे वो सदर बजार हो, सरोजनी हो या फिर करोल बाग हो या लाशपत नगर हो देखो अगर आपकी सी भी लोकल मार्केट में का हो या उनकी कोई भी ऐसेसरीज हो आपको यहां पर काफे सही मिल जाएंगी जो बॉटल सीना वो हर एक वरेटी में थी आपको मतलब हर एक प्राइस रेंच में आपको यहां पर देखने को मिलेंगी डेर सो रुपे से स्टार्ट होती है कुछ-कुछ मग इस तरीके के आपको 150 के मिलेंगे, कुछ बॉटल से आपको 200 उपीस की मिलेंगी, कुछ 350 की थी और कुछ 300 की थी तो डिपेंड करता है कि आप कैसी बॉटल ले रहे हो, उसमें यह क्या क्वालिटी है, उससाब से उसकी प्राइस डिसाइड होती है और यह लोग आपको काफी सही प्राइस पे यहां पे चीज़े दे देंगे अच्छा हो कि गर्मी ना लगी, तो अगर आपको भी टी-शिर्स पहना पसंद है, चाहे वो गर्मी हो चाहे सर्दी हो, तो आप यहां से टी-शिर्स की भी काफी अच्छी शापिंग कर सकते, एक रिंग में अगर आपने देखा होगा ना और नोट किया होगा, तो कम से कम 50 साथ टी-शिर्स तो होती है, पचास साथ टी-शिर्स का मतलब ही हो जाता है कि आपको 30-40 ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, जरूरी नहीं होता कि हर एक टी-शिर्स का अलग डिजाइन, कई पर क्या होता है ना, कॉपी लगी होती है, मतलब सेम कलर की, आपको 2-3 डिजाइ और सबसे अच्छी बात जो मुझे लगती है ना, यहां की प्राइज रेंज, प्राइज रेंज बहुत ही जादा रीजनेबल होती है, 350 में आपको कम्प्लीट प्लाजो सूट मिल जाता है, और अपने अगर नोट पे के होगा ना, बाके मार्केट में भी यह जो प्लाजो स जब भी हम शापिंग करने जाते हैं ना, कभी ऐसा नहीं होता है कि हम एक दो चीज़े खरीदने गए हो, हमेशा यह रहता है कि हम यह सोचते हैं कि किसी सस्ती मार्केट में आए तो धेर सारी शापिंग करें, अगर आपको कॉस्मेटिक आइटम खरीदने हैं तो यहां पे जब भी वही प्राइज रहती है जो आपको नॉर्मली सदर बजार में सरोजनागर में देखने को मलती है, 50-50 रुपीज में आपको नेल पिंट मल जाती है, अच्छे वाली 50 में लिप्स्टिक मल जाती है, आइलाइनर, आर्टिफिशन नेल्स वगरा, काफी सारी चीज़े होती है, जो आप मेकप से रिलेटेड यहां से खरीज सकते हो, क्रियांस में लिप्स्टिक चाहिए है, या नॉर्मल लिप्स्टिक चाहिए है, दोनों ही आप्शन से अविलेबल होते हैं, ब्लू हेवन का आपको काजल मिल जाएगा, मेकप ब्रशे आपको इधर मिल या नॉर्मल डेली यूज के लिए आपको चाहिए हो, अब बात करते हैं, प्राइज रिंज की कि किस रिंज में आपको बैग मिलेंगी, बैग की दो प्राइज आपको मिलेंगी, यहां पे दो सो और तीन सो रुपे की रिंज में काफी अच्छे बैग होती है, नॉर्मली जिनके और जाद अच्छी क्वालिटी होती है, तो वो मेभी आपको 350 तक मिल जाए, बट साड़े 300 से जादा कोई भी बैग अप को नहीं मिलेगा, दोसो दोसो की रिंज में आपको यहां पे टॉप्स वगेरा की वराइटी देखने को मिल जाएगी, टॉप में भी काफी सा हमने ही यह वली रिंग थी, एक्चली जो करोल बाग मार्केट है न वो सिर्फ मंडे को लगती है, अगर आपके आसपास करोल बाग मार्केट जाने की फैसिलिटी है, बाई रिक्षा या बाई मेट्रो आप यहां तक पहुंच सकते हो, वाच वगेरा जो होती है न सब के घर को सजाना शुरू कर देती है, अगर आपको भी फूटो फ्रेम्स चाहिए, साड़े तीन सो रुपे की रिंज में या चार सो पान सो रुपे की रिंज में आपको वल क्लॉक चाहिए, उसके भी काफ़ एच्छी आप्शन से, मैट हर घर में कभी ऐसा नहीं होता है कि करता है कि आपको किस वराइटी में डोर मेट्स चाहिए, सो डेजसो दौस्व वाले डोर मेट यहां पे काफे अच्छे होते हैं, अब ये बडे वाले मैट आप देख रहे हो, यह लोग क्या करते है, बड़े वाले मैट भी रखते हैं, अगर आपको पूझा के लिए चाहि तो आप इस तरीके के आप्शन अपने लिए चूज कर सकते हो फैबरिक काफी जादा अच्छा है देवी संस के जस्ट अपोजिट में यह वाली रिंग आपको मिल जाएगी 350 के आपको footwear की sale मिलेगी जब भी आप किसी भी सस्ती market में जाओगे आपको एक चीज जरूर मिलेगी कि वो market पूरी mix होगी ऐसा नहीं होगा कि वहाँ पे सर्फ कपड़े कपड़े है घर का समान है अपको हर चीज मिलेगी घर का समान बच्चों के कपड़े बड़ो के कपड़े, shoes, छोटों के shoes, बड़ों के shoes, multiple variety अपको देखने को मिलेगी सबसे अच्छी बात होती है कि fix price होते हैं अगर आप बड़ों के लिए भी ले रहे हो तो आपको same price देना होगा छोटों के लिए ले रहे हो तो उसके लिए भी same price होता है जो सबसे छोटे वाले हैं वो आपको 250 रुपीज की range में मिल जाएंगे बाके बड़ों के 350 रुपीज की range में अगर same चीज आप सदर बजार से लेतो तो आपको 100 रुपीज में मिलेगी बट जो shoes पीछे आपको दिख रहे हैं बच्चों के उनकी quality सच में different है तो आप 100 रुपे की shoes में अगर ये मिलेंगे न तो possible नहीं अब जैसे ये वाले shoes हैं इनकी variety अब देखिए काफी सही है color options भी काफी बढ़िया ये 100 रुपीज की range में तो आपको 100 रुपे, 200 रुपे, 400 रुपे इस तरीके से variety मिल जाते हैं उपर वाले shoes 400 रुपे के हैं नीचे वाले shoes आपको 200 रुपे में मिल जाएंगी अब बहुत लोग सोच रहे होंगे कि यार 400 रुपे में shoes लेने हैं तो हम यहां से क्यों ले वो आपके ऊपर है आपको जैसा convenient लगे आप उसे साब से चीज़े ले सकते हो अभी winter आना start हो जाएंगे October में मीठी मीठी ठंड शुरू हो जाती सुबा के टाइम और शाम के टाइम अगर आपको भी स्टोल वगरा चाहिए है ना तो 150 रुपीज की रेंज में आपको अच्छे स्टोल मिल जाते हैं अच्छे स्टोल मतलब यह ना मतलब उतने heavy नहीं होते हैं शॉल नहीं होते हैं अगर आपको मैचिंग सूटों के साथ स्टोल चाहिए है तो यहां पर वह चीज भी अविलेबल है सो रुपी में जूलरी मिल जाएगी चाहिए वह चोकर सूँ चाहिए नार्मल जो आपकी ऑक्सेडाई जूलरी हो वह आपको मिल जाएगी जितने भी चोकर विद एरिंग है वो 150 के है सिंगल चोकर है वो आपको 100 रुपीज का मिलेगा और जो मेरी लेफ्ट हैंड साइड में आप देख रहे हो ना नेक पीस इस तरी के कि यह आपको यहां पर 100 रुपीज के मिलेगे बहुत सारी लोगों को ऑक्सेडाई एरिंग पहनना पसंद है तो उनके लिए भी काफी अच्छे आप्शन्स है ऑक्सेडाई में भी आपको क्या होता है न की साइज मिल जाते हैं बाकी पार्टी भी एर एरिंग भी आप यहां पर काफी अच्छे देख सकते हो और मतलब आप्शन्स तो काफी सही होते हैं सस्ती भी मार्केट है तो आसपास के लोग इसको आके जरूर एक्स्प्लोर करें जो लोग जादा दूर से आते हैं उनके लिए तो मैंने बताया कि सरोचनी सबसे बड़ी आ मार्केट है तो मेरी इंदरलोक वाली मार्केट जो मैंने अभी लास्ट टाइम कवर करी है एक दो दिन पहले वो जरूर देखना आपको सूट बहुत पसंद आएंगे ट्रॉली आप सामने देखी रहे हो ट्रॉली ओ का प्राइस क्या होता है न कि नॉर्मल जो छोटे वाले डफल होते वो साड़े 600 से स्टार्ट हो जाते है ट्रॉली बैक का प्राइस अलग-अलग होता है कोई 1700 का कोई 1800 का कोई 2000 का कोई 2500 का ट्रॉली मैंने आपको इसलिए दिखाई है कि अगर आपको जरूरत है ट्रॉली बैक्स की तो आप यहां से भी ले सकते हो अगर आप सफारी, VIP इन सब ब्रैंड का फोड नहीं कर पा रहे हो तो लोकल ब्रैंड भी बहुत सारे होते हैं जिनकी क्वालेटी अच्छी होती है आप उनकी तरफ जा सकते हो जितने भी नए लोग मेरी वीडियो को देख रहे हैं, पसंद कर रहे हैं, कमेंट करके मुझे बता रहे हैं बट सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं तो उनसे मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बाकी मेरी आप लोगों के लिए नहीं नहीं मार्केट्स एक्स्प्लोर करने का सूच रहे हूं ताकि आपको पता चले कि डेली एंसीयार में और कौन सी अच्छी मार्केट है जहां से आप अच्छी शापिंग कर सकती हो किचन के लिए अगर आपको समान चाहिए न वो भी आपको यहां पर मल जाएगा कड़ाई, छोटे पतीले, फ्राइड पैन, नॉन स्टिक फ्राइड पैन, सिल्वर वाले जो फ्राइड पैन होते या अलूमीनियम वाले होते सब के आप्शन होते किसी का प्राइड 3,500 था, किसी का 400 है, खड़ाई आपको 4,500 रुपै मल जाएंगे, मतलब डिफ्रेंट, डिफ्रेंट प्राइड रेंज में आपको यहां पर चीजर मिल जाएंगे, मिल टिन की भी थी इन के पास, तो अगर कुछ ब्रैंड आपको देखने को मिल जाते हैं, तो जरूर लें क्योंकि वह आपको सस्ते प्राइस पे मिलेगा प्लास्टिक वाले जो कंटेनर होते वह भी थे यह सब आपके मैले कपड़े रखने के लिए होते हैं अगर आपको चाहिए तो यह आपको सो डेड़ सो रुपए में यहाप इसली मिल जाएंगी बोलने को तो य अम्रेला वगेरा बहुत दूप पड़ रहे हैं वह भी आप 120 रुपए 500 रुपए में ले सकते हों ओवर ओल मैंने आपको सारी चीज़े दिखाई कि करोल बाग में आप क्या ले सकते हो आई होप आपको वीडियो भी पसंद आई होगी